प्रबु प्रसाद चानल में सभी भाई भेनों का स्वागत है आज कजाया बनाएंगे दक्षिन भारत में विशेश करके यह कजाया चावल और गुर से बनाते हैं तो इसके लिए एक दिन पहले चावल को भीगाना होता है तो देखिए अभी मैं एक ग्लास चावल धो के दो तीन बार धो के इसको भीगा रही हूं यह 24 अवर्स मना 24 घंटा भीगा के रखना पड़ता है सारे दिन में दो बार पानी चेंज करके देखिए यह ऐसा होता है भीगने के बाद अभी इसको छनी में डालके पानी सब निकाल देंगे देखिए ऐसा अभी यह पानी सब निकलने के बाद एक काटन वाले कपड़े के उपर ऐसा 10 मिनिट के लिए सुका देंगे तो उसमें जो भी घीला पन है वो निकल जाएगा फुल नहीं सुकाना है सिर्फ ऐसा एक 10 मिनिट के लिए सुका के देखिए इस कंडिशन में चावल रहने से देखिए ऐसा पकड़ने से ऐसा रहता है इसको अभी मिक्सी में डालके पाउडर कर लेंगे अभी इसको मैं मिक्सी में डाल रही हूँ पाउडर कर लेंगे देखिए पाउडर हो गया है अभी इसको चान लेंगे देखिए चानने के बाद अभी इसको ऐसा इकटा करके रख देंगे ज्यादा सुकाना नहीं है इसको तो इसके लिए जो सामगरी चाहिए देखे थोड़ा सा पानी पौना ग्लास गुड़ ये लाइची पौडर ये आटा छान के लिए है अभी स्टव पर एक बरतन रखे उसमें गुड़ डाल रही हूँ पानी रखा था न वो पानी इसमें डाल रही हूँ अभी इसको एक कर्ची लेके घुमाएंगे देखिए ऐसा एक गुड़ सारा पीगल जाएगा देखिए गुड़ पीगल गया है अभी इसको एक कटोरी में पानी लेके उसमें ये चाश थोड़ा डाल के देखिए ऐसा हाथ में लेकरके देखते है देखिए कितना अच्छा ये पाक रेडी हो गया है इस कंडिशन में अभी आटा इसमें डालते घुमाएंगे थोड़ा थोड़ा करके आटा डालके घुमाते जाएंगे कई बार आटा ज़्यादा उठाता है कई बार कम उठाता है वो देख करके हमको लेना है देखिए इसको आच्छी तरसे मिक्स करेंगे देखिए ऐसा हल्वा के जैसा ये तैयार हो रहा है इसको उपर से थोड़ा सा तेल लगाकर रख देगे देखिए कितना अच्छा हो गया है इसमें यालकी पाउडर डाल रही हूँ देखिए ऐसा इसको भी अच्छा मिक्स कर लेंगे अभी इसको लोया बना लेंगे ये पाग बनाने के बाद उपर से तेल डालके दो दिन पंदरा दिन के बाद भी बना सकते है उसी का उसी समय भी बना सकते है मैं उसी का उसी समय बना रही हूँ देखिए ऐसा लोई बना लेंगे अभी एक लोई लेके उसको दोनों तरफ तिल लगा के पूरी जैसे हम बेरते हैं लेकिन ये हाथ में ही ऐसा शेप देंगे इसको देखिए तेल गरम हो गया है उस तेल में अभी ये कजाया डाल रही हूँ देखिए एक उपर आने के बाद ही दूसरा डालना है नहीं तो एक दूसरे को चिपक जाता है पहला टैम बना रहे तो एक एक करके बनावे तो बहुत अच्छा होँगा देखिए एक तरफ ये तल गया है अभी इसको पल्टा रही हूँ इसको मीडियम फ्लेम में तल लेंगे देखिए दोनों तरफ रोस कलर हो गया है अभी इसको एक कर्ची के सहायता से एक के उपर एक ऐसा रख के थोड़ा दबाने से जो इसमें तेल होता है वो निकल जाएगा देखिए ऐसा मैं अभी दूसरा भी आपको बना के दिखाती हूँ देखिए ऐसा निकाल देंगे देखिए लोई लेके दोनों तरफ तिल लगा के फिर इसको ऐसा शेप देंगे अब इसको तेल में डाल रही हूँ दोनों तरफ अच्छे तरफ से तल लेंगे देखिए बादाम कलर रोस कलर आ गया है देखिए अब इसको एक दूसरे कड़्ची के उपर ऐसा तेल सारा निकल जाएगा इसा दबाने से देखिए कड़ जाया रेडी हो गया है अभी इसको सर्विंग बॉल में निकाल रही हूँ कितना सुंदर कड़ जाया सौथ इंडियन टोली चावल की टोली रेडी हो गया है कड़ जाया रेडी कर दो देखिए झाल झाल